तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि हेवनली एम्परर और डार्क डेमन की फाइट चल रही थी और इस एविल बंदे ने यहाँ पर एक रियल्म क्रिएट कर दिया था। अब इधर इस समय दिखाया जाता है याओलिंग को। इसकी बॉडी में जो ऑरा था इस रियल्म के कारण मानो धीरे धीरे खत्म हो रहा हो और ये चारों मिलकर के यहाँ पर एक चतुर्भुज का शेप बना लेते हैं। हेवनली एम्परर भी इनके हाथों से समय एक ब्यूटीफुल फ्लावर बाहर निकलता है और इस फ्लावर में एक स्पेशल फ्लक्चुएशन था, मानो ये किसी के भी सोल को डरा सकता हो। इस फूल में तीन पंखुड़ियां थी और जैसे ये फ्लावर प्रकट होता है यहाँ पर जो भी एविल क्रिएचर्स है इस डार्क डेमन रियल में मानो ये कांपने से लगे हों और इस पंखुड़ियों के फोर्स से जो दस मीटर के अंदर एविल क्रिएचर्स थे वो डिस्ट्रॉय हो जाते थे। अब इधर ये जो डार्क डेमन थे इन्होंने अपना जो टेक्निक यूज किया, किया था इस बार the finger of ten thousand demons, ये ग्रेट इमॉर्टल आर्ट के कंपेरेबल का टेक्निक माना जा सकता है। ये डेविल फिंगर धीरे धीरे हेवनली एम्परर के वाइटल पॉइंट्स को एम करके इनकी तरफ बढ़ रहा था और एम्परर भी इस अटैक को डॉज नहीं कर रहे थे, ये अपने फिजिकल स्ट्रेंथ से इस प्रकार के अटैक को डायरेक्टली अपनी बॉडी पर लेने को सोच रहे थे। इनकी बॉडी से इस फिंगर का टेरिफाइंग कोलिजन होता है और इन्हें काफी ज्यादा पेन भी होता है, फिर भी ये स्माइल कर रहे थे। मतलब इसके पीछे भी एम्परर का कुछ मकसद था। और जैसे इस अटैक से टकराते हैं हेवनली एम्परर को पता चल जाता है कि इस डार्क डेमन रियल्म के फ्लॉज क्या है, मतलब इसे ब्रेक कैसे करना है। डेमन ऑफ डार्कनेस रुकता नहीं है, इसका पहला अटैक तो डिस्ट्रॉय हो गया था, पर दूसरा जो ये अटैक यूज करता है the six coloured brilliance white bone attack, और इस अटैक के कारण एम्परर की जो बॉडी थी वो लगभग सौ मीटर दूर फेंक दिए जाते हैं। हेवनली एम्परर भी कुछ भी नहीं कर सकते थे, ये जो फ्लेम्स थे मानो उनकी बॉडी को जला रहे हो, पर ये फिलहाल अपने माइंड को प्रोटेक्ट करके थे। अब ये जो बोन स्केलेटन ड्रैगन था डार्क डेमन का, हेवनली एम्परर को एक और पावरफुल अटैक करने जाता है, तभी हेवनली एम्परर इसे डायरेक्टली पकड़ लेते हैं और इनकी आंखों में एक अलग ही गुस्सा देखा जा सकता था। और ये तुरंत ही आसमान की तरफ देखते हैं मानो, और वहां पर तीन जायंट शैडोज दिखते हैं और धीरे धीरे जो डार्क डेमन रियल में था ये गायब होने लगता है। और इस समय ये जो व्हाइट थंडर पॉन्ड था यहाँ पर पांच लोग देखे जा सकते थे, पर हेवनली एम्परर की भी हालत खास अच्छी नहीं थी। और जब हेवनली एम्परर उस बोन ड्रैगन को संभाल रहे थे तब इनका इशारा, मतलब मानो ये जियान को देख सकते हो, कहते कि लड़के मैं उम्मीद करूंगा तुम मुझे निराश नहीं करोगे। मानो ये जियान वगैरह पर वेट कर रहे थे और इन्होंने इस फॉर्मेशन को ब्रेक कर दिया था, पर हेवनली एम्परर की हालत कोई खास अच्छी नहीं थी। इनकी बॉडी पर कई सारे स्कार्स थे। फिलहाल अभी किसी को पता नहीं रहता कि इस मौके का फायदा उठाकर क्या वो डार्क डेमन सेवन टर्बुलेशन को पार कर चुका है या नहीं, क्योंकि उस समय पूरा अंधेरा था। जियान देखता इस समय जो डार्क डेमन था इसे कहीं नजर नहीं आ रहा था, तो क्या वो सेवेंथ टर्बुलेशन को झेल नहीं पाया और मारा गया, या तो वो भाग गया होगा। अब इसमें जब सभी लोग सोच रहे थे क्या वो डेमन ऑफ डार्कनेस मारे गए, तभी याओलिंग की नजर हेवनली एम्परर पर जाती है। जियान भी अभी इस समय चारों तरफ ढूंढ रहा था कि वो डेमन ऑफ डार्कनेस गया कहाँ, क्योंकि बाहर में इसका फॉर्मेशन है, अगर वहां से डेमन ऑफ डार्कनेस निकला होता तो जियान को पता चल जाता, अगर वो गया नहीं तो गया कहाँ पर। वैसे भी हेवनली एम्परर काफी ज्यादा इंजर्ड थे, तो इन लोगों से कहते हैं मैं उसको ढूंढता हूँ डेमन ऑफ डार्कनेस को। हेवनली एम्परर भी अभी रिलैक्स कर रहे थे, तब यहाँ पर वॉइड से एक क्रैक उत्पन्न होता है और एक पावरफुल बंदा अपने क्लॉज से हेवनली एम्परर पर अटैक कर देता है। अटैक इतना फास्ट था न तो जियान के पास टाइम था न ही हेवनली एम्परर के पास। और ये जो क्लॉज अटैक था हेवनली एम्परर के चेस्ट को पूरा भेदते हुए इनके बॉडी को पूरा लहू लुहान कर देता है। और इनके चेस्ट में उस, उस बंदे के पास वो जो पर्पल गोल्ड गॉड था बॉटल, हेवनली एम्परर के हार्ट में इसको लगा देता है। और वो बंदा कहता है फाइनली हेवनली एम्परर ये बैटल मैं जीत चुका हूँ। जियान वगैरह सभी उस बंदे की तरफ देखने लगते हैं, क्या ये बंदा वही डेमन ऑफ डार्कनेस है? क्योंकि शायद इनके हिसाब से ये सेवेंथ लेवल रिइंकार्नेशन पर ब्रेक नहीं कर पाया था, यानी इसका जो टर्बुलेशन था वो फेल हो गया था। और ये बंदा ना तो इंसान लग रहा था न तो हैवान, बेसिकली अभी एक बीस्ट बन चुका था जो कि बस मारना जानता था। हेवनली एम्परर अब मर चुके थे, थोड़ी बहुत सांसें अभी भी इनकी बाकी थी, और अगर ये रिकवर भी कर गए तो क्योंकि उस बंदे ने इनका सोर्स पावर ही डैमेज कर दिया है तो फ्यूचर में ये आगे एडवांस भी नहीं कर पाएंगे। और जो ये पर्पल गोल्ड गॉड था इसके पास, जो कि एक डिवाइन वेपन, इसे भी ये पीसेस में ब्रेक कर देता है। और जो भी हेवनली एम्परर का पावर था डेमन ऑफ डार्कनेस की बॉडी को फिलहाल घेरने लगता है। और डेमन ऑफ डार्कनेस की बॉडी के आसपास ब्लू फ्लेम्स को देखा जा सकता था। ये थर्टी सिक्स रैंक का होली फ्लेम वान मु युवान हो है। जियान को भी समझ में नहीं आता है, ना तो याओलिंग को, ये बंदा है क्या चीज। इसके पास एविल क्लैन का भी पावर है, होली फ्लेम भी अभी इसने ले लिया है, और कई सारे लोगों को पावर को भी इसने थोड़े समय पहले ही डिवोर किया था। अब जियान समझ जाता है जो भी करना है इन चारों को ही करना पड़ेगा। ये तुरंत ही अपने ग्लास कलर्ड फ्लेम से फाइव कलर का होली पैटर्न बनाने लगता है। डेमन ऑफ डार्कनेस देखता है जियान की तरफ और ये तुरंत ही इसके पास जो ब्लैक होल टाइप्स पावर थे जियान की तरफ फेंक देता है। और मानो जियान इस समय काफी खतरनाक लेवल का एक प्रेशर झेलने लगा हो। जियान इसमें कुछ कदम पीछे हट जाता है। यूनियन आवाज लगाती है इसे, और इसके बॉडी में जो प्लाव पावर ऑफ फ्लावर था और जो इसके पास होली फ्लेम था, इसके पावर को ये भी रिलीज करती है। वहीं अपने यूरो भी मून गॉड स्वॉर्ड को यूज करती है और डेमन ऑफ डार्कनेस की तरफ ये दोनों अपने अपने पावरफुल अटैक लॉन्च कर देते हैं। पर इनके पावर को डेमन ऑफ डार्कनेस अपने ब्लैक होल के माध्यम से इजिली डिवोर कर जाता है। और जो याओलिंग भी थी इसने भी अपना अटैक किया था याओची ऑर्डर होली की। पर जब तीनों अपने अपने पावरफुल अटैक करती हैं तो इस सीन को देख करके होली एम्परर भी एक बार को सरप्राइज हो जाता है। इसको समझ में आ जाता है इन तीनों वुमेन्स के पास इनके अपने अपने पैलेस का इनहेरिटेंस पावर है। और इस समय जो हेवनली एम्परर था इसने वो जो पेटल्स वाला पावर था उसे बाहर निकालता है। और इस समय ये जो डेमन ऑफ डार्कनेस का अटैक था ये पूरी तरह से डिसॉल्व हो जाता है। डेमन ऑफ डार्कनेस गायब होता है और इन तीनों वुमेन्स के सामने प्रकट हो जाता है। मानो इस समय ये जो डार्कनेस वाला डेमन था ये टाइम स्पेस को भी कंट्रोल कर सकता हो और इन तीनों वुमेन्स के अटैक को ये डिसॉल्व कर देता है। और ये तीनों वुमेन्स फिलहाल काफी वीक लगने लगती हैं और शायद ऐसा लग रहा था कि अब ये भी हार जाएंगी। और डेमन ऑफ डार्कनेस अब इनसे कहता है ठीक है फिर तुम तीनों, और ये इनके तरफ एक एक कदम करके बढ़ाने लगता है। यूरो स्माइल करती है, मर भी जाए तो क्या हुआ, पर ये इस बंदे को बचने नहीं देगी यहाँ पर। और इसके हाथों में इसमें एक मून व्हील रहता है जिसमें कि एंशिएंट पावर को साफ फील किया जा सकता था। यूनियन और याओलिंग भी समय आगे आने वाली रहती हैं। तभी ये लोग देखती है कि पीछे में एक डार्क ग्रीन कलर का सोल माउंटेन कुछ दूरी से मानो राइज कर रहा हो। अब इस सीन को देख करके यूनियन डर जाती है। ये बोलती है जियान ये तुम कर क्या रहे हो? जियान कहता है मुझे पता है और ये करना जरूरी है। जियान के हाथ में समय इसका डेविल्स क्यूब था और इसके पावर को धीरे धीरे अपने बॉडी में इंजेक्ट कर रहा था। डेमन ऑफ डार्कनेस समय मानो कि इथीरियल डेमन गॉड की तरह खड़े होकर पूरे बैटल का मजा ले रहा हो। पर जैसे जियान की बॉडी में उस प्रकार के पावर को देखता है इसके अंदर एक अलग ही लालच जन्म लेता है और इस प्रकार का पावर तो इसने भी आज तक ग्रेट थाउजेंड वर्ल्ड में कहीं भी नहीं देखा था। यूरो भी इसमें जियान से कहती है अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम मारे जा सकते हो। यूनियन इसमें जियान की तरफ देखती है क्योंकि जियान ने इसके कानों में कुछ समय पहले ही प्रॉमिस किया था, शायद शादी का वादा किया था। तो ये कहती है तुम ऐसे नहीं मर सकते हो, तुम्हारे तुमने मुझे जो प्रॉमिस दिया उसे पूरा भी नहीं किया है। जियान इनकी बातों को इग्नोर करता है और ये एक हैंड साइन मूव करता है और तुरंत इन तीनों लड़कियों को और इवन हेवनली एम्परर को यहाँ से अलग कर देता है। और इस समय बैटल के बीच में डेमन ऑफ डार्कनेस और जियान आमने सामने खड़े थे। अब इस प्रकार के पावर को देखकर डेमन ऑफ डार्कनेस भी कहता है, डेमन डेविल पावर। और समय के साथ ऐसा होते जा रहा था जैसे जैसे जियान इस पावर को यूज कर रहा था, ये बॉडी जो थी इसकी इस पावर के साथ एडजस्ट करने लगी थी, तो इसको कोई बैकलेस वगैरह भी नहीं होता था। मतलब बैटल लड़ने के बाद कोई आफ्टर इफेक्ट इन पावर्स का, और उसके बाद इसको कभी डेविल क्यूब की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, ये आराम से इस प्रकार के पावर को खुद की बॉडी में मोबिलाइज कर सकेगा। Dark demon five colour brilliance वाला अटैक जियान पर यूज करता है, पर जियान एक ही पंच में इसके अटैक को डिसॉल्व कर देता है और कहता है इस प्रकार के ट्रिक्स मेरे सामने काम नहीं करेंगे। डार्क डेमन फिर से एक अटैक यूज करता है, the face of good and evil, और जियान के सामने एक ब्लड लाइक एनर्जी ह्यूमन का फेस लिए हुए इसकी तरफ बढ़ने लगती है। जियान के समय बाल भी हरे रंग के हो चुके थे और काफी बड़े हो चुके थे। यूनियन इस समय जियान को देख रही थी। जियान का शायद पावर जो था ये फिफ्थ स्टार इनकारनेशन पर पहुंच गया था और ये एक सिक्स्थ स्टार इनकारनेशन के बंदे से फाइट कर रहा था, और मानो ये फील कर रही हो ऐसा कि जियान की बॉडी को उसके अंदर जो डेविल पावर है वो टॉर्चर कर रही है। ये आगे जाने को सोचती है पर यूरू इसको रोक लेती है। यूनियन फिर भी कहती मैं नहीं चाहती कि वो एक मॉन्स्टर बन जाए। डेमन ऑफ डार्कनेस इसमें काफी ज्यादा सीरियस भी था, फिर भी ये जियान की तरफ एक सिनिस्टर स्माइल से इसे घूर रहा था। ये सोच रहा था अगर इस प्रकार का पावर इसे मिल जाए तो ये आराम से सेवंथ स्टार इनकारनेशन पर फाइनली पहुंच सकेगा, क्योंकि इस समय इसके बॉडी में कई अलग अलग प्रकार के पावर थे और शायद अगर ये उस लेवल पर पहुंच जाए तो इन पावर को ये इंटीग्रेट कर सकता था। और ऐसा कहा जाता है कि बाहरी दुनिया में यानी एविल क्लैन में सात ही एविल गॉड्स हैं, तो आठवां ये बन सकता था। अब जियान भी समय कुछ सोचता है, इसे जल्दी से इसे हराना पड़ेगा, नहीं तो इस, नहीं तो इसका जो डेविल्स क्यूब का पावर है समय के साथ खत्म तो हो ही जाएगा। डेमन ऑफ डार्कनेस इस समय एक डिवोरिंग पावर यूज करता है और यहाँ पर जो भी थंडरस पावर था ये इसे भी इसमें डिवोर कर लेता है। और इस प्रकार का पावर जियान के इस डेविल क्यूब के पास भी था, पर जियान का जो डेमोनिक पावर था, डेविल पावर, वो कुछ ज्यादा ही प्योर था। इस समय जियान के पास डेमन विंग्स भी थे और इस प्रकार के जो अटैक इसने अभी डिवोरिंग पावर वाला था जियान की तरफ लॉन्च कर दिया था। इधर हेवनली एम्परर को दिखाया जाता है ये अभी भी जिंदा थे और अपनी बॉडी को प्रोटेक्ट कर रहे थे और साथ में इस बैटल को देख रहे थे। खास करके अभी जो ये अटैक लॉन्च किया था डेमन ऑफ डार्कनेस ने, ब्लैक होल टाइप, क्योंकि जहां से भी ये ब्लैक होल गुजरता था वहां का जो भी पावर हो या वहां पर जो भी चीज हो, ऑरा हो, पूरी तरह से खत्म हो जा रहा था। और इधर वहीं दूसरी तरफ यूनियन के पास जो इसका होली फ्लेम था टेन थाउजेंड फ्लावर्स वाला, उसमें थोड़े फ्लक्चुएशंस होने लगे थे और इसमें जियान भी जो था पूरे डेविल फॉर्म में आ चुका था और इसके पीछे मतलब एक डेविल की शैडो को भी देखा जा सकता था। और जियान का जो शैडो पावर था इस ब्लैक होल से जाकर टकराने लगता है और दोनों के कोलिजन से इस समय खतरनाक लेवल के साउंड्स वगैरह, वेव्स वगैरह निकल रही थी। और इस समय डेमन भी थोड़ा हेल्पलेस फील करता है, पर इस समय जो जियान का ये जो डेमन शैडो बॉडी थी ये धीरे धीरे इस ब्लैक होल के कारण खत्म होने लगी थी और थोड़े ही समय में ये पूरी जियान की शैडो बॉडी को खा जाता है। अब क्योंकि जब ये जियान के पावर को खाने लगता है यानी शैडो के पावर को, तो जियान की भी ऑरा कम होने लगती है और वही डेमन ऑफ डार्कनेस की ऑरा इंक्रीज होने लगती है और इसकी ऑरा बढ़ते बढ़ते सिक्स स्टार इनकारनेशन के पीक पर पहुंच जाती है। चारों लोग जो इस बैटल को देख रहे थे, इनके हिसाब से शायद अब ये जियान बैटल हार चुका था, पर इसमें आसमान में एक ब्राइट पावर एक फ्लावर के समान मानो खिल रहा हो और वही डेमन ऑफ डार्कनेस जियान की पावर को एब्जॉर्ब करके काफी ज्यादा स्ट्रांग होते जा रहा था। पर जियान ने जिस पावर से इन चारों लोगों को बचा के रखा था वो अभी भी पहले जैसा ही था। इसका मतलब जियान अभी मरा नहीं था। अब इधर यूनियन जब अपने पावर को रिलीज करने लगी थी तो यूरी उसके पावर को सप्रेस करने लगती है। यूनियन कहती है मुझे जाने दो। तभी यूरी उससे कहती है अरे वो अभी कोलैप्स नहीं हुआ है, वो अभी भी जिंदा है। यूनियन भी उस तरफ देखती है, फिर ये शांत हो जाती है क्योंकि जियान जहां पर फाइट कर रहा था अभी भी इसके डेविल पावर को लोग साफ फील कर सकते थे। और वहीं दूसरी तरफ क्योंकि वो जो बंदा था डेमन ऑफ डार्कनेस जियान के पावर को एब्जॉर्ब कर रहा था तो इसकी बॉडी भी थोड़ी ग्रीन कलर की होने लगती है। यूनियन भी समझ जाती है जियान करना क्या चाहता है। ये सभी समय अपने अपने प्योर पावर्स यूज करने लगते हैं। यूरो यूज करती है मून गॉड्स वर्ल्ड, याओची अपना याओची ऑर्डर और यूनियन फ्लावर गॉड का पावर, और ये तीनों अपने अटैक डेमन ऑफ डार्कनेस की तरफ लॉन्च कर देते हैं। वहीं डेमन ऑफ डार्कनेस इस समय काफी खुश था कि इस बार मैं जीत गया और मेरे पास एक नया पावर डेविल पावर भी आ चुका है, दुनिया मेरे कदमों में झुकेगी। और ये अलग ही मतलब पागलों के समान इस समय हंस रहा था क्योंकि जो इसका स्ट्रेंथ था और भी ज्यादा बढ़ गया था। और इस समय इसके आसपास का जो भी माहौल था, यानी वो थंडर पॉन्ड हो या स्पेस हो, धीरे धीरे कोलैप्स करने लगते हैं। इसकी नजर फाइनली जाती है, ये कहता है तुम तुम मरे नहीं। और एक बंदा इसकी तरफ एक कदम एक बढ़ाते हुए जा रहा था और उस बंदे की बॉडी पर साफ मतलब ड्रैगन स्केल्स को देखा जा सकता है। सामने इसकी इमॉर्टल गोल्डन बॉडी खड़ी थी और जियान के बॉडी पर इस समय इसका होली फ्लेम को भी देखा जा सकता था। अब ये डेविल भी डेमन कहता ठीक है तुम मरे नहीं तो क्या, पर तुम्हारा पावर तो मैं एब्जॉर्ब कर चुका हूँ डेविल वाला। डेमन ऑफ डार्कनेस तुरंत ही डेमन ब्लेड बनाता है और जियान की तरफ उछाल देता है। और वैसे भी जियान इस समय इंजर्ड तो था ही। जियान इसके अटैक को देखता और कहता है डार्क डेमन मैं नहीं, तुम हार चुके हो। और इसके अंदर भी एक अलग ही लेवल का किलिंग इंटेंट जाग चुका था और इसके बॉडी से एक के बाद एक पांचों फ्लेम्स निकलने लगते हैं। और इस समय डेमन ऑफ डार्कनेस के अंदर वो जो डेविल पावर था मानो बहना ही रुक गया हो और इसका जो ब्लेड था बीच में ही कहीं रुक गया हो, मानो जो जियान का डेविल पावर इसकी बॉडी में था ये इससे फाइट करने लगा हो। और जियान स्माइल करता है। जियान का एक बैट था, ये अपना इसको पावर दे देगा क्योंकि डेविल का जो पावर है वो काफी मिस्टीरियस माना जाता है। और जो डेमन ऑफ डार्कनेस था इस प्रकार के पावर को फोर्सफुली सप्रेस कर रहा था क्योंकि अगर किसी की बॉडी के अंदर डेविल फ्रूट ना हो तो इस प्रकार के पावर को वो यूज कर ही नहीं पाएगा। और जब तक ये कुछ कर पाता, जियान का जो फाइव होली फ्लेम पैटर्न वाला अटैक था उधर से इन तीनों लड़कियों का अटैक इसके बॉडी पर आके गिरता है। अब ये बंदा इस प्रकार के पावर्स को रेजिस्ट करने की कोशिश तो करता है पर इसकी बॉडी धीरे धीरे पीछे ढकेल दी जाती है। और वैसे भी इसके अंदर से जो जियान का डेविल पावर था इसकी बॉडी को धीरे धीरे कोरोड कर रहा था, बाहर से भी बैटल और अंदर से भी बैटल, तो इसका मरना अब तय हो चुका था। इस समय जो भी पावर इसके पास थे धीरे धीरे इसके बॉडी से निकलने लगते हैं। इसके बॉडी में एक सियान कलर का फ्लेम था और ये मानो जियान के जो फ्लेमिंग मंत्रा था उसे फ्यूज होने लगा था, इस पर किसी का ध्यान भी नहीं गया था। और याओलिंग इस समय अपने स्पेस पावर से यहाँ का जो भी स्पेस इस समय क्रैक हो गया था इसे रिकवर करने लगती है। और डेमन ऑफ डार्कनेस फिलहाल मर चुका था। अब इसमें जियान की हालत काफी खराब थी, मानो एक ओल्ड मैन जैसा हो और यूनियन के बाहों में पड़ा हो। याओलिंग और यूरू भी जियान को इस समय thank you बोलती है। अब ये चारों स्माइल कर ही रहे थे तभी नीचे से एक आवाज आती है, लगता है मैंने तुमको अंडर एस्टिमेट कर दिया। और इसमें आसमान में कई सारे बिजलियां कड़कना शुरू हो गई थी और जियान के आसपास का जो भी स्पेस था ये जियान को इस समय कैदी बना लेता है और जो भी इसके साथ में थे और उसमें से जो प्रेशर निकल रहा था जियान और बाकी को काफी तेजी से सप्रेस करने लगता है।
यूनियन देखती है हेवनली एम्परर की तरफ कि आप ये क्या कर रहे हो। हेवनली एम्परर का नाम टियांडी था। ये जियान की तरफ देखते हैं और कहते हैं तो जायो क्लैन के मेंबर xaioyan. और जब ये जायो क्लैन का नाम लेते हैं तो इनके अंदर एक अलग ही किलिंग इंटेंट था। और ये कहते मुझे लगा नहीं था कि तुम्हारे पास मतलब छह होली फ्लेम होंगे, पांच तो पहले से थे और शायद ये छठवां वाला। मुझे लगा नहीं था कि तुम डेमन ऑफ डार्कनेस को भी झेल जाओगे और उसे मार दोगे। जियान भी इस समय खांसता है और इस समय हेवनली एम्परर के हाथों में एक फ्लावर था जो इस समय पूरी तरह से खिल चुका था। शायद ये वही था जो आप लोग पूछ रहे थे, number one divine weapon in fairy world, not in the great thousand world. Heavenly emperor भी पहले से तैयार आया था। हेवनली एम्परर जियान की तरफ देखता और कहता है अपना वो टेक्निक फ्लेमिंग मंत्र और होली फ्लेम के सोर्स से छह के मुझे दे दो, नहीं तो तुम बचोगे नहीं। तब यूरू जियान से कहती है मैं मून गॉड सील से इसे रोकती हूँ, तुम यहाँ से निकल जाओ। पर याओलिंग कहती है नहीं तुम मर जाओगी। यूनुन भी इसमें जियान से कहती है कि मैं अपने होली फ्लेम और गॉड ऑफ फ्लावर्स का पावर यूज करती हूँ। तीनों इस समय जियान के लिए खड़ी थी। जियान भी इस समय खड़ा हो जाता है और इस समय हेवनली जुआन रूलर से ये पूछता है कि सीनियर मेरे पास कितने चांसेस है कि मैं इस हेवनली एम्परर को मार दूंगा। एंशिएंट जुआन रूलर कहते हैं शायद एक परसेंट या उससे भी कम। ये कहते हैं क्योंकि इसके पास जो ये वेपन है नंबर वन फेरी वेपन है और ये काफी मिस्टीरियस माना जाता है, आज तक इसकी मिस्ट्रीज को कोई पता नहीं लगा पाया है। पर ये फिर भी कहते हैं ठीक है फिर हम ट्राई कर सकते हैं। पर सबसे खतरनाक बात ये थी कि जियान का जियान का जो एंशिएंट जुआन रूलर था ये समय के साथ इंक्रीज होते रहेगा। होली किंग भी जब इसे यूज करते थे यानी टाउशे गॉड, तो ये इसको फुल पावर पे यूज कभी कर ही नहीं पाए थे। और वैसे भी जियान के पास इस समय छह होली फ्लेम थे और साथ में एक यूनियन का तो सात होली फ्लेम्स, तो इसकी बॉडी पर इस समय सात पैटर्न्स दिख रहे थे। पर ये कहते हैं अगर तुम इस पावर को फोर्सफुली यूज करोगे तो हो सकता है तुम्हारी बॉडी ही खत्म हो जाए। और बाकी ये डिसीजन जियान पर छोड़ देते हैं। जियान कहता कुछ भी हो, या तो मैं मरूंगा या तो इसे मार दूंगा। तो फिलहाल जियान के बॉडी पर छह होली फ्लेम्स के पैटर्न दिखने लगते हैं। छठवां होली फ्लेम यानी कि रैंक थर्टी सिक्स वाला, जो कि इसने डेमन ऑफ डार्कनेस से भी जस्ट प्राप्त किया था। हेवनली एम्परर का एक ही गुस्सा था कि जायो क्लैन ने ग्रेट थाउजेंड वर्ल्ड बनाने का पूरा क्रेडिट अपने पर ले लिया था। और दूसरी बात शायद ये अपनी प्रेमिका को उस बैटल में खो दिए थे और इसका भी फॉल्ट ये जायो क्लैन पर ही देते थे। और उसके बाद से जायो क्लैन गायब भी हो गए थे। तो आज तुम्हारा डिसेंडेंट ये अपने मन में कह रहा था ये xaioyan तुम्हारे लिए पे करेगा। जियान इसमें यूनियन से इसका भी होली फ्लेम मांग लेता है थोड़े समय के लिए। और उस समय यूनियन के जो पास वो स्प्रेड भी थी वो भी सामने आ जाती। और ये जो फ्लावर एल्फ रहती है ये जियान से कहती है तुम्हें कितना उम्मीद है। जियान कहता है तीस परसेंट के आसपास। और ये अपने फ्लेमिंग मंत्रा को एक्टिवेट करता है, फिर से वो स्मॉल कॉल्ड्रन वाला शेप बन जाता है। और इस समय हेवनली एम्परर अपने थंडर पावर से इन सभी पर अटैक कर दिए रहते हैं। और इस समय चेन ऑफ थंडर से इन सभी की तरफ बढ़ रहा था, पर जियान अपने पावर से फिलहाल सभी को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहा था। पर ये चारों वुमेन भी कहाँ रुकने को तैयार थी। इस फ्लावर एल्फ को लेकर ये चार थी, ये भी अपने पावर से फिलहाल जियान की बॉडी को प्रोटेक्ट कर रही थी। और इसका जो थंडर नेट था इनके प्रयास से पूरी तरह से डिसॉल्व हो जाता है। ये देख करके हेवनली एम्परर और भी ज्यादा गुस्सा हो जाता है। अब यहाँ पर सीन थोड़ा मिस्टीरियस दिखाया गया है। हेवनली एम्परर जब तक अपना पावर यूज करते एक पावरफुल फिगर प्रकट होते हैं। इनका जो पूंछ था हजार मीटर से भी ज्यादा बड़ा होगा और ये काफी तेजी से इसकी तरफ बढ़ने लगते हैं। इस प्रकार के सीन को देख करके हेवनली एम्परर भी हैरान हो जाता है। हेवनली एम्परर भी समझ गए थे ये कौन चीज है, इस प्रकार की पावर जिससे कि हेवनली एम्परर भी डर खाते थे। तभी इस समय यहाँ पर एक वॉइड में क्रैक होता है और तीन लोग यहाँ पर प्रकट हो जाते हैं। तो ये जुनेर, जायोई और प्रिंसेस क्यानकिन होती है। जायोई इस समय जियान से बोलता है मतलब आप काफी ज्यादा इंजर्ड हो गए हो। जुनेर की नजर फाइनली यूनियन पर जाती है, ये भी हैरान हो जाती है। जियान को भी इस समय समझ में नहीं आती ये फिगर जो अचानक से यहाँ पर प्रकट हो गए हैं, हेवनली एम्परर के सामने खड़े हैं, कौन है। जुनेर के हाथों में इसमें एक स्टोन बॉक्स था। ये जियान से पूछती है क्या आपको नहीं पता है? ये कहती है मतलब ये बागजिया ड्रैगन किंग है। और यहाँ पर जो भी लोग खड़े थे मानो इनकी आवाज ही चली गई हो। और ये जो बॉक्स था शायद इसी की वजह से यहाँ पर ये प्रकट हुए थे। और इस समय जुनियर भी अपने होली फ्लेम फ्लेम का सोर्स पावर जियान को देती है। और फिलहाल जियान के पास अब आठ होली फ्लेम हो चुके थे। जाओ और याओलिंग भी अपने अपने फ्लेम को जियान को देते हैं। तो टोटल यहाँ पर दस होली फ्लेम हो चुके थे। और इस समय इस प्रकार के पावर को कंट्रोल करना जियान के लिए भी काफी मुश्किल था। पर इधर दूसरी तरफ बागजिया ड्रैगन किंग को भी इस हेवनली एम्परर ने हरा दिया था, क्योंकि बागजिया ड्रैगन किंग लगभग हजार सालों से कैदी थे और इनका ऑरा पहले से कम हो चुका था। हेवनली एम्परर इस समय बागजिया ड्रैगन किंग की तरफ देखता है, इसी ने इन्हें शायद हजार साल पहले सप्रेस किया था और ये हंसता कि शायद मैंने तुम्हें तुम्हारी पावर को उसी समय पूरी तरह से खत्म कर देना चाहिए था। बागजिया ड्रैगन किंग का स्ट्रेंथ फिलहाल फिफ्थ स्टार इनकारनेशन पर था। अब क्योंकि इस समय हेवनली एम्परर कमजोर पड़ गया था तो ये भी यहाँ पर ब्रेक फ्री कर लिए थे। हेवनली एम्परर भी कहता है क्योंकि जब बागजिया ड्रैगन किंग उस समय फाइट कर रहे थे तो इनकी जो लोअर बॉडी थी वो पहले ही हार चुके थे एविल क्लैन के कारण, तो अपर बॉडी से ये फाइट करते हैं हेवनली एम्परर से। इसकी वजह से हेवनली एम्परर इनको यहाँ पर बांध दिया था। तो अगर आपको पता हो तो जो लोअर बॉडी है बागजिया ड्रैगन किंग की वो जियान के पास है। और इस समय हेवनली एम्परर कहता है आज का वो दिन है जो तुम सभी लोग यहाँ पर मारे जाओगे। और हेवनली एम्परर इस समय अपने हाथ को दिखाता है, इसके हाथों में एक एविल एनर्जी था और ये डेमन ऑफ डार्कनेस का सोर्स पावर था। अब जियान को समझ में आता है डेमन ऑफ डार्कनेस जब हारा था इतना जल्दी ये कैसे हार गया था, तो पीछे से इसने भी उस पर अटैक कर दिया था। और हेवनली एम्परर जो था लालच में इतना ज्यादा ये पागल हो गया था, इसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था, बस इसको अपना बस पावर ही चाहिए था। बागजिया ड्रैगन किंग इस पर फिर से एक अटैक करते हैं, पर ये तुरंत अपने पाम के अटैक्स इन्हें काफी पीछे फेंक देता है, क्योंकि इसके हाथ में जो एक वेपन था ये भी एक डिवाइन वेपन था। इसे कहते हैं टाइची हेवनली एम्परर स्वॉर्ड। ये टॉप टेन आर्टिफैक्ट्स में सेकंड नंबर पर आता है फेरी वर्ल्ड में। और इन सभी का इन्फॉर्मेशन याओलिंग के पास था, तो ये सबको बता रही थी फिलहाल। तो फेरी वर्ल्ड के जो टॉप टू वेपन्स थे हेवनली एम्परर के पास ही थे। एक तो वो फ्लावर वाला वेपन जो कि डिफेंस के लिए काफी अच्छा माना जाता है, और दूसरा इसका ये स्वॉर्ड जो कि अटैक के लिए काफी अच्छा माना जाता है। इसमें प्रिंसेस क्यानकिन जियान से वो जो स्टोन बॉक्स मांग लेती है, शायद इसमें वाटर स्पिरिट और हो सकता है। और जियान अपने फ्लेमिंग मंत्रा से टेन कलर्ड होली फ्लेम्स को कंडेंस करने लगा था। हेवनली एम्परर सब अपने तलवार को लेकर खड़ा था और कहता है इस तलवार को, इस तलवार से मैंने कितने को गिराया है। और इस समय जो हेवनली एम्परर उसकी नजर जाती है प्रिंसेस क्यानकिन के हाथों पर, ये तुरंत ही उस स्टोन बॉक्स को देखकर समझ जाता है ये वाटर स्पिरिट ऑर्ब वाला बॉक्स है। बाकी लोगों को पता ना हो पर ये हेवनली एम्परर इन ऑर्ब्स के बारे में काफी अच्छे से जानता था। हेवनली एम्परर तुरंत ही कहता है ये बॉक्स मुझे दे दो। प्रिंसेस क्यानकिन ये देखकर इनका भी चेहरा थोड़ा पीला पड़ जाता है। और वैसे भी प्रिंसेस क्यानकिन कोई नॉर्मल लड़की नहीं थी, इसके पास भी गॉडेस याओजी का पावर था। अब इधर जियान को दिखाया जाता है, ये धीरे धीरे करके अपने फ्लेमिंग मंत्रा से दस होली फ्लेम के पैटर्न को कंडेंस कर चुका था। और इस समय जियान के बॉडी के आसपास जो हेवन और अर्थ की एनर्जी थी धीरे धीरे इकट्ठा होने लगी थी और इसके हाथों में इसका हेवनली जुआन रूलर था और उस पर कई सारे फेंट लाइंस को अब देखा जा सकता था। और जियान के बॉडी से जो भी फ्लेम पावर निकल रहा था इस गॉड जुआन रूलर या एंशिएंट जुआन रूलर में धीरे धीरे जा रहा था। तभी हेवनली एम्परर की नजर जियान के इस वेपन पर जाती है और ये कहते हैं god killing ruler, second divine weapon in the human world. ये भी इस समय आश्चर्यचकित था क्योंकि सात रियल तो माने जाते हैं, पर सातों रियल में जो ह्यूमन वर्ल्ड के डिवाइन वेपन्स हैं उनका जो टक्कर है कोई वेपन नहीं कर सकता। हेवनली एम्परर भी इसमें थोड़ा सा चिंतित हो जाता है और ये भी कहता मानना पड़ेगा xaio क्लैन के तुम हो, टैलेंट है तुम्हारे पास। और ये तुरंत ही जियान की तरफ अपने तलवार को लेकर के बढ़ने लगता है। जियान अभी भी अपने अटैक को तैयार कर रहा था। बागजिया ड्रैगन किंग या जो भी लोग इस समय इस हेवनली किंग के एम्परर के अटैक को रोकने के लिए बीच में आ जाते हैं। और जियान इस समय ड्रैगन किंग के बागजिया ड्रैगन किंग की बॉडी के समान है। इसका जो लोअर पार्ट इनकी बॉडी के जैसा और ऊपर पार्ट में कई सारे ड्रैगन स्केल्स पहले ही उग चुके थे। और इधर heavenly emperor taichi heavenly emperor slash attack Jiyan की तरफ लॉन्च कर देता है। और जियान पहले ही अपने इन दसों फ्लेम्स के थ्रू गॉड किलिंग रूलर से इस पर भी एक अटैक लॉन्च कर दिया था। दोनों के अटैक टकराते और उनसे जो वेव्स निकलते हैं मानो फिर से ये जो थंडर पॉइंट था इसको डिस्ट्रॉय कर देंगे। बागजिया ड्रैगन किंग इसमें सभी से कहता है सभी सभी अब अपने पावर यूज करो और अपने को प्रोटेक्ट करो, नहीं तो अगर इस प्रकार की पावर के वेव से अगर तुम लोग हिट हो गए तो तुम्हारा माइंड डिस्ट्रॉय हो जाएगा। अब इन दोनों के अटैक टकरा रहे थे, वहीं नीचे सभी लोग अपने बॉडी को प्रोटेक्ट कर रहे थे और उस बैटल को देख तो रहे थे पर जियान के लिए भी थोड़ा चिंतित थे। उन दोनों के कोलिजन से यहाँ पर एक ब्लैक होल भी प्रकट हो गया था और इस समय जियान हो या हेवनली एम्परर दोनों काफी वीक हो चुके थे और धीरे धीरे हेवनली एम्परर का जो अटैक था सप्रेस होने लगा था और जियान का जो एंशिएंट जुआन रूलर था इसको कि गॉड स्लेइंग रूलर भी कहा जाता है, ये हेवनली एम्परर का डिफेंस को पेनेट्रेट करते हुए इनकी ऑर्गन्स को हिट कर चुका था। और इस प्रकार का डिवाइन वेपन अगर किसी बंदे को हिट कर दे तो उन्हें केवल बस आर्च एंजल्स ही बचा सकते हैं, बाकी इस दुनिया में ऐसा कोई नहीं है। हेवनली एम्परर को समझ में नहीं आ रहा था ये हो कैसे गया। बात तो ऐसी थी, एम्परर स्वॉर्ड जब कोई यूज करता तो पहला अटैक को यूज करने के बाद उसकी बॉडी जो रहती है थोड़े समय के लिए वीक हो जाती है और जियान ने इस मौके का फायदा उठा लिया था। पर इसको बारे में, इस सीक्रेट के बारे में जियान को कैसे पता चला इसे समझ में नहीं आ रहा था। इधर जियान की भी हालत कोई खास अच्छी नहीं थी, ये भी एक मरे हुए इंसान के जैसा लग रहा था, लग रहा था और जमीन की तरफ गिर रहा था। लास्ट अटैक के बारे में इसको एंशिएंट जुआन का स्पिरिट ने बताया था। हेवनली एम्परर जो कि अब मर ही रहा था फिर भी ये बोलता है मैं मर रहा हूं तो क्या, और ये तुरंत एक divine art taichi heaven shattering sword use करता है जियान की तरफ। और इस प्रकार का अटैक जो कि हाफ डेमी गॉड लेवल का माना जा सकता है, इसे देख करके एक बार तो एंशिएंट जुआन भी थोड़ा सा फियर खाते हैं। शायद इस प्रकार के अटैक को इवन अगर होली किंग भी आ जाए तो उनके लिए ब्लॉक तो वो कर ही देंगे, पर काफी मुश्किल होगा क्योंकि इस समय हेवनली एम्परर ने अपने पूरी जान लगा दी थी क्योंकि ये मर रहा था ताकि जियान को भी मार दे। हालांकि जियान के बॉडी पर अभी भी दसों प्रकार के होली फ्लेम्स थे पर ये भी डीम हो चुके थे और जियान नीचे इस समय पॉन्ड की तरफ गिर रहा। फिर जियान का जो एंशिएंट जुआन रूलर है और दिमाग में एक आवाज सुनाई देती है और एंशिएंट जुआन रूलर की जो वो स्पिरिट थी वो अपने ऑरा को शायद यूज करते और इसके हाथों में एक कॉल्ड्रन दिखाई देने लगता है, इसको बर्निंग जजमेंट कॉल्ड्रन कहते हैं। और इस कॉल्ड्रन में से जो कि एक फ्लेमिंग कॉल्ड्रन था एक मिस्टीरियस पावर बाहर निकलने लगा था और थोड़ी ही समय में ये जो कॉल्ड्रन था काफी बड़ा हो जाता और यहाँ पर जो भी लोग थे इन्हें प्रोटेक्ट करने लगता है। हेवनली एम्परर को समझ में नहीं आता है इस बंदे के पास xaio क्लैन का जो एक ट्रैश है इसके पास कैसे दो सुप्रीम वेपन्स हो सकते हैं। और इसमें से गोल्डन बीम ऑफ लाइट निकलती जो कि फेरी वर्ल्ड को मानो दो पार्ट में काटती थी। और इसका जो ये अटैक आ रहा था जैसे ही फ्लेमिंग कॉल्ड्रन से टकराता है पर फ्लेमिंग कॉल्ड्रन को कुछ होता ही नहीं है।
जियान को अब थोड़ा समझ में आता है, ये जो होली फ्लेम का कॉल्ड्रन था छोटा सा, इस पर 35 रंग के फ्लेम पैटर्न्स बने हुए थे और ये अलग अलग होली फ्लेम के निशानी थे। पर बाकी लाइंस काफी मतलब मध्यम थी, पर जो 10 लाइंस थे वो काफी डार्क थे, क्योंकि जियान के पास फिलहाल 10 होली फ्लेम थे। और ये एक ऐसा डिवाइन वेपन है जो कि छत्तीसों प्रकार के होली फ्लेम से कंबाइन करने के बाद, समन करने के बाद बनता है और इसका पावर एंशिएंट जुआन रूलर से भी ज्यादा है। जियान को भी समझ में नहीं आता है इस पर 35 पैटर्न क्यों है, नॉर्मली 36 तो होने चाहिए क्योंकि होली फ्लेम की संख्या 36 है। और यहाँ पर मतलब दूर में जो एक एविल फॉर्मेशन था इस गोल्डन बीम ऑफ लाइट के कारण ये भी काट दिया जाता है और यहाँ पर जो भी एविल क्रीचर्स आए हुए थे इस प्रकार के ऑरा के कारण ये भी मरने लगते हैं। और इधर इस समय जियान जहाँ पर था इस कॉल्ड्रन ने सबको प्रोटेक्ट कर दिया था और हेवनली एम्परर अब धीरे धीरे खत्म हो रहा था, इसका सोल भी अब धीरे धीरे गायब होने लगा था। हेवनली एम्परर सोच रहा था ये मर कैसे गया, इसे मरना नहीं चाहिए। और इसका डेमी गॉड लेवल का अटैक जियान को मार भी नहीं पाया। बागजिया ड्रैगन किंग भी अपने पावरफुल अटैक से हेवनली एम्परर पर एक अटैक कर देते हैं। वैसे भी ये मर रहा था, अब इनके अटैक से ये तुरंत इस समय खत्म हो जाता है। और हेवनली एम्परर का जो ये अटैक था इमॉर्टल रियल्म को दो भागों में बांट देता है। हेवनली एम्परर इसके हाथ से तलवार छूट चुका था, ये मर रहा था, अब इसे भी डर लगने लगा था। बागजिया ड्रैगन किंग इसको और ज्यादा चमाटे मार रहे थे कि तुमने काफी गलत काम किए हैं। हेवनली एम्परर की बॉडी धीरे धीरे लाइट में बदल जाती है और ये खत्म हो जाते हैं फाइनली। बागजिया ड्रैगन किंग फिर भी इसे देख रहे थे, ये मर तो गया ना सच में। बागजिया ड्रैगन किंग अपनी ऑरा से फिलहाल यहाँ पर जो भी लोग थे इन्हें रिकवर करने लगते हैं। और जो वाटर स्पिरिट ऑर्ब था ये प्रिंसेस कियानकिन जियान को दे देती है सेफ कीपिंग के लिए। और वहीं जियान को इस बैटल में काफी अच्छा फायदा हुआ था। एक तो इसको एक होली फ्लेम मिल गया था, हालांकि ये काफी वीक था फिर भी। दूसरा इसने अब डेविल पावर को लगभग फुल स्ट्रेंथ पर यूज करना सीख लिया था। और इधर थोड़ी समय में लेडी याओची भी आ जाती है। याओलिंग भी इन्हें पूरा यहाँ की कहानी सुनाती है और थोड़ा बहुत ये रो भी रही थी। अब ये लोग बातें कर रहे थे तभी कियानकिन की नजर उस टाइची एम्परर स्वॉर्ड पर जाती है, क्योंकि ये जो स्वॉर्ड था ये गोल्डन डिवाइन कलर का लग रहा था और मानो जो डिवाइन वेपन हो वेट कर रहा हो अगला इसका मास्टर कौन बनेगा। जियान भी अब रिकवर कर चुका था और बागजिया ड्रैगन किंग कहते हैं ये तलवार कोई बुरा नहीं होता है, इंसान बुरे होते हैं जो इसका गलत इस्तेमाल करते हैं। और इस समय इस तलवार की तरफ याओलिंग, यूरू, यूनियन और जूनियर जाती हैं, क्योंकि ये डिवाइन वेपन है तो इसके पास अपना खुद का एक स्पिरिचुअल नॉलेज होता है और ये जिसको अनुमति देगा वही इसका हकदार हो सकता है, वही इस तलवार को चला सकता है। जूनियर कहती मुझे इसकी जरूरत नहीं है क्योंकि मेरे पास पैसे पहले ही आर्टिफैक्ट ब्रेसलेट है, यानी एल्डर, एल्डर गोल्डन क्रो वाला पावर। यूरो भी कहते हैं इसके पास मून गॉड का स्वॉर्ड है, याओलिंग के पास भी इसका वेपन था। तो बेसिकली ये सभी यूनियन को आगे पुश कर देती है। अब यूनियन फाइनली इस टाइची हेवनली एम्परर स्वॉर्ड को टच करती है। जैसे ये टच करती है वहां पर जो स्पेस फोर्स था और पूरा आसमान इसमें जो मानो कांपने सा लगा हो, और ये जो तलवार रहता है ऊपर की तरफ किसी के द्वारा खींच लिया जाता है। और ये जो ऑरा थी किसी और की नहीं बल्कि एक ह्यूमन वर्ल्ड सेंटर के बंदे की थी और इसका स्ट्रेंथ भी शायद फिफ्थ स्टार रिइंकार्नेशन के आसपास होगा। और ये बंदा एक ग्रे रोब में कपड़े में था। फाइफ्थ स्टार रिइंकार्नेशन से किसी को डर नहीं लगता, पर ये वर्ल्ड बंदा जो था ह्यूमन वर्ल्ड सेंटर का था, ये सबसे बड़ी बात थी। और इस बंदे का नाम था युवान गान। ये तुरंत ही इस एम्परर स्वॉर्ड को कैप्चर कर लेता है। ह्यूमन वर्ल्ड से फाइट करने का बस एक ही रियल में दम था वो था डेमन वर्ल्ड, बाकी सभी इससे डरते थे। जियान भी चाहता तो इनसे फाइट कर लेता, पर अगर यहाँ पर ये फाइट किया तो इमॉर्टल वर्ल्ड वाले यानी फेरी वर्ल्ड वाले मुसीबत में आ सकते हैं। वैसे जियान की बॉडी अब लगभग रिकवर कर चुकी थी। युआन गन यहाँ पर अकेले नहीं आया था, इसके पीछे भी एक दो बंदे थे। ये कहता है मैं ह्यूमन वर्ल्ड सेंटर के लोअर वर्ल्ड से आया हूँ और मैं जियान को लेने आया हूँ क्योंकि इसने ह्यूमन वर्ल्ड में काफी तबाही मचा रखी है। अब यहाँ पर जो भी लोग थे जैसे कि याओची जो थी वो कहते हैं इस जियान ने तो हमारे फेरी वर्ल्ड को बचाया है, यहाँ पर कितने सारे एविल्स को इसने मारा है और इसमें तो अल्केमी हॉल के भी लोग आ चुके थे। ये भी जियान को इनके हाथों में देना नहीं चाहते थे। युआन क्वान कहता है ये हमारे वर्ल्ड मास्टर ने ऑर्डर दिया है तो मैं भी इसमें कुछ नहीं कर सकता हूँ। और ये मतलब यहाँ पर स्क्रॉल दिखाता है जिसमें कि वर्ल्ड मास्टर का साइन था। वर्ल्ड मास्टर मतलब ह्यूमन रियल्म के जो मेन लॉर्ड है उन्होंने जियान को पकड़ने को बोला था। युआन क्वान कहता है आप लोगों को बीच में नहीं पड़ना चाहिए, आप लोग फेरी वर्ल्ड वाले हो, फालतू में आप भी इसमें घसीटे जाओगे। और ये जियान और जूनियर की तरफ घूरता है। युआन क्वान कहता है कि मेरे साथ चलो, वैसे भी तुम्हारे साथ के लोग इंजर्ड हैं, तुम फाइट भी नहीं कर पाओगे, अगर तुम दोषी नहीं पाए जाओगे तो हमारे लॉर्ड खुद ही तुम्हें वापस भेज देंगे। पर इस समय जाओ हो या कोई भी हो, इनके अंदर एक अलग ही किलिंग इंटेंट जाग रहा था। तभी जो मदर ऑफ याओची है और सेकंड एल्डर याओच है एल्केमी हॉल वाले, ये कहते हैं इन्हें मार दो, मतलब ये जियान के लिए फाइट करने को भी तैयार थे।
तो भाई लोग स्टोरी यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं रात में नए वीडियो के साथ। और हाँ, जिन्होंने भी लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है याद से कर दो यार, और टेलीग्राम पे और इंस्टा पे फॉलो भी कर लो। बाय।